Hello friends, welcome to our channel जिसका नाम है Profit Traders. तो दोस्तों, जो लोग यहाँ पे बेरिश है, ओके, उन लोगों के लिए एक बहुत क्लीन और क्रिस्टल क्लियर चार्ट ये जो है ना, ये बिटकॉइन मंथली टाइम फ्रेम के ऊपर है। ओके, अगर हम लोग प्रॉब्ली BLX के ऊपर जाए तो थोड़ा ये और क्लीनर चार्ट तुम्हें यहाँ मिल जाएगा। अब यहाँ अगर तुम देखते हो ना तो ये फिलहाल जो है वो बिटकॉइन की 20 मंथली मूविंग एवरेज, ये ऑरेंज लाइन, ओके, और इस ऑरेंज लाइन के नीचे हम लोग जितनी बार भी गए हैं, जितनी बार भी, उतनी बार अगर तुम देखोगे तो वो बेस्ट बाइंग अपॉर्चुनिटी थी, ना कि डरने वाली। यहाँ पे हम लोगों ने विक मारा, राइट, उसके बाद यहाँ पे हम लोगों ने विक मारा, उसके बाद तुम देख सकते हो अगर तुमने यहाँ कहीं इस एवरेज के नीचे अगर कहीं पे भी बिटकॉइन बाय किया होता तो मेरे भाई तुमने कितने सॉलिड प्रॉफिट्स बनाए होते। ओके, ये तो बात है 2014-2015 की। 2020 में भी अगर इस लाइन के नीचे तुमने कहीं पे भी बिटकॉइन को बाय किया होता यहाँ पे, तो उसके बाद भी तुमने कितने सॉलिड प्रॉफिट्स बनाए होते, राइट। अब तीसरी बार हम लोग जो है वो इस लाइन के नीचे आए और अगर अभी भी तुमने यहाँ कहीं बिटकॉइन को बाय किया है तो मेरे भाई लॉन्ग टर्म पे तुम्हें, मतलब तुम सुपरस्टार हो, <laughs> ओके, लॉन्ग टर्म अगर तुम देखो तो, क्योंकि तुमने बिटकॉइन को इतने अच्छे जोन में बाय कर लिया ना जो बिटकॉइन का ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट बॉटम होता है, ओके। और अभी अगर तुम देखोगे तो हम लोग वापस इस लाइन के ऊपर है, उसको एज अ सपोर्ट कंफर्म कर रहे हैं, मंथली चार्ट जो है वो उसी के ऊपर चल रहा है। तो मेरे भाई यहाँ पे बेरिश होने जैसा कुछ भी नहीं है, ओके। अब ये तो बात हुई मंथली टाइम फ्रेम की। सो अब अगर हम लोग डेली टाइम फ्रेम के ऊपर चले तो थोड़े छोटे टाइम फ्रेम पे यहाँ अगर तुम देखते हो तो थोड़ी सी रेजिस्टेंस जरूर है, बट मेरे भाई जो चार्ट्स होते हैं ना वो ऐसे ही चलते हैं। सो पहले क्या आता है, एक मूव होता है बड़ा सा, फिर उसके बाद हम लोग एक थोड़ी सी कंसोलिडेशन करते हैं, उस कंसोलिडेशन के बाद हम लोग नेक्स्ट मूव की तरफ निकल जाते हैं, ओके। तो कभी भी प्राइस ऐसे नहीं चलता कि चलो ठीक है भैया एक बार मूव आ गया वापस ऊपर की तरफ चलो, नहीं। अब तुम होपफुली यहाँ पे जो है वो बिटकॉइन को थोड़ा करेक्ट होते हुए देख सकते हो, जो अगेन मैंने बोला छब्बीस हजार पांच सौ डॉलर्स या छब्बीस हजार डॉलर्स की तरफ जो हमारा नेक्स्ट लॉन्ग लेने वाला जोन है, सो वहां पे हम लोग लॉन्ग लेंगे और होल्ड करेंगे उसे उनतीस हजार डॉलर्स की तरफ, ओके। और अगेन जो हमारा पर्प में ट्रेड था मेरे भाई वो ट्रेड क्लोज हो गया है, क्योंकि तुम देख सकते हो हम लोगों ने सपोर्ट भी तोड़ दिया, हम लोगों ने 200 वीक डे मूविंग एवरेज भी तोड़ दी। सो हार्डली एक डेढ़ परसेंट का लॉस हुआ, जिससे कुछ खास फर्क नहीं पड़ता। सो इसीलिए हमें जो है वो हमेशा स्टॉप लॉसेस लगा के चलने चाहिए, ओके। सो ये तो बात हुई पर्प के अपडेट की, ये बात हुई बिटकॉइन की। यहाँ पे बिल्कुल बेरिश मत हो, बिल्कुल टेंशन मत लो, हम लोग बहुत सॉलिड स्पॉट पे है। जब तक हम लोग छब्बीस हजार दो सौ तैतीस डॉलर्स नहीं तोड़ रहे तब तक हम लोग कहीं नहीं जा रहे। बहुत से लोग तेईस हजार डॉलर्स का वेट कर रहे हैं, मुझे नहीं लगता कि हम लोग बहुत जल्दी वो तेईस हजार डॉलर्स देखने वाले हैं। ओके, और ये मैं अकेला नहीं कह रहा हूँ, ये भैया एक बहुत स्मार्ट आदमी जो Cryptocurrency में काफी टाइम से है, जो बिटमेक्स का एक्स सीईओ है, जो जीएमएक्स का अर्ली इन्वेस्टर है, जिसने हुक प्रोटोकॉल में पैसा डाला, जिसने लुक चेन, मतलब ऑलमोस्ट जितने प्रोजेक्ट्स में इस बंदे ने पैसा डाला, पैसा बनाया ही है। और अगर इसकी बात यहाँ समझ के चलो, अब ये क्या कह रहा है ना कि यहाँ पे बिटकॉइन जो है या फिर यूएस गवर्नमेंट जो है वो एक इसने बड़ी सही टर्म यूज की थी, बेयर स्टीपनर करके। ओके, यहाँ है वो टर्म बेयर स्टीपनर। अब इसका क्या मतलब होता है कि मेरे भाई जो हमारे, अब देखो यूएस क्या करता है, वो एक गवर्नमेंट बॉन्ड्स निकालता है कि भैया तुम इसमें पैसा डालो तो at the end of the day हम तुम्हें जो है वो थोड़ा पैसा बना के वापस कर देंगे। तो जिससे क्या होता है कि तुम इन्फ्लेशन को बीट कर देते हो, जिससे क्या होता है कि तुम्हारे पैसे जो है वो एक रिस्की इन्वेस्टमेंट में नहीं जाते, एक सेफ इन्वेस्टमेंट में जाते हैं। ओके, अब यूएस हो गया, कनाडा हो गया, ये जो देश है ये तुमको सेविंग इंटरेस्ट नहीं देते कि तुम अकाउंट में रखो हम तुमको पांच से छह परसेंट पैसा देंगे, नहीं। ये लोग क्या कहते हैं कि तुम गवर्नमेंट यील्ड तुम कंट्री में इन्वेस्ट करो और हम तुम्हें जो है वो पांच छह परसेंट जो है वो वैसा प्रॉफिट दे देंगे at the end of the day. अब तुम्हें डिपेंड, तुम पे है कि तुमको मान लो दो साल के लिए पैसा डालना है, तुमको पांच साल के लिए डालना है, दस साल के लिए डालना है या तीस साल के लिए डालना है। तो यहाँ पे अब हो क्या रहा है ना, तो जो इनके बॉन्ड यील्ड्स है, ओके, सो एक मिनट में तुम्हें बताता हूँ। सो इनके जो बॉन्ड यील्ड्स है, जो तीस साल बाद का बॉन्ड यील्ड है, उसका इंटरेस्ट रेट फिलहाल जो है वो हाईएस्ट है, मतलब अब तक इतना हाई कभी नहीं हुआ। और अब ये क्यों हो रहा है, क्योंकि आने वाले शॉर्ट टर्म में लोगों को विश्वास ही नहीं है <laughs> ओके, इस देश के ऊपर कि ये कुछ ढंग का करेगा। सो वो एकदम दूर की सोच रहे हैं फिलहाल, ओके। और इसीलिए ये आर्थर हेस क्या यहाँ कह रहा है कि भैया जब क्लोज वाले तुम्हारे बॉन्ड यील्ड्स गिर रहे हैं ना, तो गवर्नमेंट को अपने बॉन्ड्स को बचाने के लिए पैसा प्रिंट करना ही पड़ेगा। और जब गवर्नमेंट पैसा प्रिंट करेगा तो मेरे भाई मार्केट जो है वो वापस, तुम लोगों ने दो हज़ार बीस में देखा जब पैसा प्रिंट हुआ तो कैसे क्रेजी हुआ मार्केट, आठ हजार से सत्तर हजार डॉलर्स बिटकॉइन गया, ऑल्ट कॉइन का तो पूछो ही मत, <laughs> ओके। और ओवरऑल stockmarket ने भी बहुत बहुत जबरदस्त रैली दिखाई थी और हम लोग आने वाले समय में भी वही देखने वाले हैं, ओके। ये एक वजह है। दूसरी वजह यहाँ ये देखो, यूएस ने सिर्फ एक दिन में दो सौ पचहत्तर बिलियन डॉलर्स डेप्ट जो है वो ऐड कर दिया, ओके। एक ही दिन में ये बिटकॉइन की आधी मार्केट कैप है।
ओके, सो ये बिटकॉइन की आधी मार्केट कैप है जितना उन्होंने डेप्ट ऐड कर दिया है। सो मेरे भाई लोग यहाँ बिल्कुल समझदार है, उनको पता है कि पैसा कहाँ इन्वेस्ट करना है और वही होने वाला है। और तुमने अगर अभी तक इन्वेस्ट नहीं किया तो मेक श्योर पहले चैनल को सब्सक्राइब करो और यहाँ से थोड़ी इन्फॉर्मेशन इकट्ठी करो, उसके बाद अपनी फाइनेंशियल रिसर्च करो और फिर पैसा इन्वेस्ट करो। ओके, अब ये दूसरा कारण है। उसके अलावा अगर हम लोग देखते हैं तो एक्सचेंजेस के ऊपर बिटकॉइन, ये बैलेंस है एक्सचेंजेस के ऊपर। मेरे भाई बिटकॉइन बिकने के लिए है ही नहीं, और जिस दिन स्पॉट ईटीएफ अप्रूव हो गया उस दिन तुम्हें यहाँ शायद कुछ भी नहीं दिखने वाला है। सो अगेन मैं वही कहूँगा कि अपॉर्चुनिटी बिल्कुल भी मिस मत करना। ट्रेडर्स भी जो है अब ये स्मार्ट ट्रेडर्स है वो वेट कर रहे हैं कि सत्ताईस हजार डॉलर जो है वो होल्ड करे। अगेन मैं वही कह रहा हूँ कि जो तुम उम्मीद करोगे वैसा नहीं होगा, थोड़ा बिटकॉइन नीचे जाएगा, इनको थोड़ा धक्का देगा और उसके बाद ये क्या बनाया भाई ने, आ, ये तो एक्चुअली क्लियर नहीं है यार, बट हाँ चप छप पच्चीस पच्चीस छब्बीस हजार डॉलर्स पे ही शायद ये लेके जा रहा है। बट अगेन मैं वही कहूँगा कि लोग जो है वो अभी भी उम्मीद कर रहे हैं कि हम लोग सत्ताईस हजार होल्ड करें, सो ऐसा नहीं होता है। यहाँ थोड़ा पिटेंगे, छब्बीस हजार डॉलर्स पे जाएँगे, उन लोगों को बेरिश करेंगे और उसके बाद वापस ऊपर की तरफ। और डॉलर जो है वो मेरे भाई क्लोज टू वर्ज है ब्रेकआउट के या ब्रेक डाउन के, ये डेली टाइम फ्रेम के ऊपर है। सो हम लोग डेफिनेटली डॉलर जो है वो नीचे गिरता हुआ देखने वाले हैं, जो बिटकॉइन को एक अच्छा खासा पुश ऊपर की तरफ देगा। ओके, उसके अलावा stockmarket अगर हम लोग देखते हैं तो आज ग्रीन में है, dowjones ऊपर, नैस्डैक ऊपर। ये बाइडन ने एक ढंग का काम किया जहाँ उसने नौ बिलियन डॉलर्स का जो लोन देने, लोन माफ करने वाला था उसने वो कैंसिल कर दिया, तो एटलीस्ट थोड़ी इन्फ्लेशन रोकेगा। ओके, बट यही बंदा अच्छा था जिसने मार्केट चलाई है यार, ये सच में गधा ही है। <laughs> ओके, उसके बाद अगर हम लोग ओवरऑल मार्केट देखते हैं तो 1.9 ट्रिलियन डॉलर्स, 0.43% जो है वो मार्केट ऊपर है, बिटकॉइन 1.27, बाकी उसके नीचे ऑलमोस्ट सब रेड में ही चल रहा है। XRP 3% ऊपर, और मैंने बोला था 51 सेंट्स पकड़ के चलो स्टॉप लॉस, उसके ऊपर तुम्हारा ट्रेड एकदम परफेक्ट है। ओके, सो पिछले एक हफ्ते में 7% जो है वो XRP ऊपर है, सोलाना 21% ऊपर। मेरे भाई इग्नोर मत करना इस प्रोजेक्ट को। ओके, और पिछले 7 दिन में अगर हम लोग देखें तो कौन-कौन से प्रोजेक्ट एक्चुअली सबसे अच्छा कर चुके हैं, तो तुम देखोगे तो सोलाना ही नंबर 1 है। उसके बाद 20% पे bitcoin SV, trust wallet, Gala, Render, but Solana top gainers में है पिछले एक हफ्ते में। सो मेरे भाई समझदारी दिखाओ, रिसर्च करो और वॉलेट में ऐड करो। ओके, उसके बाद हम लोग मैटिक की बात करें तो भैया मैटिक के जो को फाउंडर है वो स्टेप डाउन कर रहे हैं, और लेकिन स्टिल वो वही कह रहे कि मैं साइड लाइंस पे रहूँगा और कंट्रीब्यूट करूँगा। तो ऐसा नहीं होता मेरे भाई। अब को फाउंडर है, झगड़े हुए होंगे, अपने टोकन्स लिए, साइड पे निकला, एक प्रोजेक्ट बनाया, डेवलपर्स लेगा, अब दूसरा प्रोजेक्ट बनाएगा। <laughs> ओके, तो तैयार रहो, थोड़ा बहुत जो पॉलीगॉन में एक हम लोग शायद डिप देख लेंगे, बट यार ओवरऑल पॉलीगॉन जो है टेक्निकली बहुत स्ट्रांग लग रहा है। सो मान लो अगर वो बंदा बेचता नहीं है ना, तो यहाँ अगर तुम देखोगे तो हम लोग मंथली टाइम फ्रेम के ऊपर है, ये रहा लो, ये रहा हायर लो, और अब मैंने जैसा कि कहा था हम लोग हायर हाई देखेंगे। ओके, क्योंकि अगर ये लो टूटता है पॉइंट फिफ्टी सिक्स सेंट्स का तो सीधा पॉइंट फिफ्टी वन या फिफ्टी टू सेंट्स पे, जो एक बहुत सॉलिड डबल बॉटम हो जाएगा। और उसके बाद मेरे भाई वो बढ़िया डबल बॉटम बनाने के बाद हम लोग जो है वो सीधा तीन डॉलर्स के ऊपर वापस। ओके, बट अगेन बेरिश होने जैसा कुछ नहीं है मार्केट में। Make sure dollar cost average करते रहो, अच्छे altcoins पकड़ते रहो और मेरे भाई एक्यूमुलेशन जारी रखो। ओके, तो चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। तुमसे कल मुलाकात होगी दोस्तों। Thank you so much.